हेलो फ्रेंड मैं हूँ सुजाता ऐसे वर्ड जोन में आपका स्वागत है आज की वीडियो में हम जानेंगे पैरेग्राफ के बारे में तो चलिए जानते हैं यह देखें यह कुछ पैरेग्राफ टाइप किये हुगे हैं हमने यह फर्ष्ट पैरेग्राफ हमने सेलेक्ट किया है इसको सेलेक्ट करने के बार पैरेग्राफ की जानकर आपको मिलेगी यह देखें प्रॉपर्टी बार में यह ए लिखा हुआ है यह तो आप इस पर किलिक कर दीजे यह menu bar में जाकर text menu में जाकर यहाँ पर लिखा हुआ है text properties इस पर क्लिक कर दीजिए या keyword से control T कर दीजिए तो यह एक छोटी से window open होकर आती है side में यह देखिए नीचे आएंगे यहाँ यहाँ लिखा हुआ है paragraph यहाँ पर आपको paragraph की full information दी हुई है परग्राफ में चेंजिंग कहां से करेंगे और क्या क्या चेंजिंग होती है वह सब इसमें दीया हुआ है तो देखिए हमने यह paragraph को select किया है इसमें सबसे पहले आता है align left तो यहां से देखें कि align left है यहां पर यह जो भी अपर यहां पर टाइप करेंगे वह left से ही type होता जाएगा चेंड है इसमें center तो देखिए हम इसको center करते हैं यह देखिए हमारा paragraph center में हो गया और अब हमारा third है हमारा right alignment यह देखिए राइट alignment हो गया हमारा fourth है इसमें लिखा हुए फुल justify this को करते हैं तो यह देखिए फूल justify हो जाएगा यह देखिए last आता है हमारा fourth justify what सद क्वेड में क्या होता है यह जो last वाली लाइन है वह इंड्ट तक बरावर में आ जाती है उपर वाली술ाइनों के बरावर में आ इसको बोलते हैं force justify ठीक है अब देखिए हमारा आता है यह character spacing character spacing का मतलब है हमने यह इसको देखे सेलेक्ट किया हुगा है यह जो character हैं इनके पी इस बढ़ेगा देखिए अब यहाँ जीरो है अगर ऐसको 50 करते हैं तो यह एक है Step टूल को लेने के बाद क्या होता है जैसे हिशो को लेते है यह देखिए कि गया हर एक च्रेक्टर के नीचे सब्लॉक मिन कर आ लगा play ळाग और हम यही की उछल करते हैं तो देखी है यह हमारा वर्ड के पीच में इस में थेश्टिफाइब अब तेज से कि हम यह वाला यहें इस फुल जस्टीफाइब हमने यह किया हुआ है फुल जस्टिपाई अगर अब हम इसमें बीच में कहीं पर भी क्लिक करके टाइप करते हैं तो यह देखिए पूरा उसी में ही सैट होगा जैसे कि आगे बढ़ा है उपर वारी लाइन में अगर ज्यादा इस पर लेगा तो यह नीचे वाली लाइन में स सेंटर अगर हम इसमें कहीं पर भी क्लिक करते हैं और यह टाइप करते हैं तो यह सेंटर से यह paragraph है इसमें कितनी लाइन है एक दो तीन चार पांच लाइन है अगर हम कंट्रोल की प्रेस करते हैं तो यह देखे एक लाइन में टूड़ गया देखे अब यह एक लाइन अलग अलग सेलेक्ट हो रही है अगर हम चाहते हैं कि यह वाली जो लाइन फर्स्ट वाली इसको हम मैं तोड़ना चाहते हैं तो फिर से कंट्रोल के कर दीजे तो अब यह एक एक वर्ड में टूड़ गया यह देखे यह एक वर्ड यह दो वर्ड यह ऐसे टूड़ जाता है अगर हम वर्ड को ही कंट्रोल की करते हैं तो यह एक एक केरेक्टर में टूड़ जाता है यह देख मिकी की यह पहली वाली दूसरी याइन और तीसा गडूसरी पहले की तरह जूड़ जाएं तो क्यान करेंगे पहले च Chief के साथ सक्षप सेक्षा करते हैं और कीवोड से control L प्रेस करते हैं तो यह हमारी लाइन जुड़ गई है देखिए जूड़ गई हमारी लाइन यह हो गई तीनों लाइन एक पहले की तरह अब यह जो देखिए हमने जो लाइन तोड़ी होई थी control के से अब इस पर क्या है यह iAD फोर्स फुली जस्टीवाईह। होगा तो लेकिन यह दिखाई नहीं देगा जैसे कि समझंगे यहां थो लाइन पश्षा मोड़े इसपर हम सबसे पहले करते हैं कंट सेंटर चांटर पर दिखांगे हैं कहीं भी बीच मैं साइड में ऐसरा किम थाइप टाइप करने स्टार्ट कीजिए जैसे हम टाइप करने चना चार्ट करेंकu यह दोना थार्व से बढ़ेगा क्योंकि इस पर क्या है सीन्टर का ऐवेक्त अब कर दोनां साइठ से यह पर यह भी सो नहीं हो रहा है अब हम इस पर क्लिक करते हैं और इसको टाइप करते हैं तो देखें यह टाइपिंग करने स्टार्ट किया है जैसे टाइपिंग करने स्टार्ट किया यह राइट साइट से आगी की तरफ नहीं बढ़ रहा है राइट साइट से लेफ्ट की है यह फुल जस्टिफाइब में के बारे में के से एक हमारा पूरा कैपिटल में लिखा हुआ है तो के से लिए टैक्स्ट में जाने के पाद यहां नीचे लिखा हुआ है Change Case, इस पर क्लिए करते है, विश्प, चोटा सा Dialog box open, और इस में देखे, सबसे पहले लिखा सेंटैंच केस, दूसरा लिखा आपर केस, फिर टाइटल केस, पिर टॉगल केस, तो सबसे पहले हम यह देखते हैं, लूआ केस के बारे में, लूआ केस पर serait किया और okay किया तो यह हमारा सब lowercase में आ गया इसमें लेविशीडी में आ गया उसके बाद फिर से text पर जाते हैं change case और अब हम यह करते हैं upper case तो यह देखेंगे सारा upper case में capital letter में आ गया फिर से जाते हैं इसमें हम करते है title case title case का मतलब क्या है हर word का पहला character है वह capital में आएगा टॉकल केस टॉकल केस का मतलब होता है कि जो first word है वह small में होगा वाकी सारे capital में होगे यह होता है हमारा case changing आईए अब हम देखते हैं save tool से अलग अलग word को कैसे design करते हैं अभी यह लिया हुआ है save word zone लिखा हुआ है अब हमने save tool को लिया हो ठीक है पहले हम पूरे को select करते हैं और इसमें कोई भी color जो आप देना चाहें वो color दे दीजे यह हमने color दिया इसमें outline डालते है यह हमने outline डाली keyword से एप टल की press की यह dialogue box open और रोकर आगे outline का इसमें देखिए outline यहां से हमने outline ली four point की okay कर दिया अब सेस्वर जो उन पर हमने outline डाली तो यह outline क्या है यह world जो हमने red color फिल किया तब उसको ऊपर आ रही है अगर हम चाहते हैं कि outline उसके पीछे जाए तो keyword से f12 की press कीजे यह चोटा सा dialogue box open होकर आया इसमें यहां लिखा हुआ है behind fill और scale with image behind fill का मतलब है जो भी हम outline डालेंगे वो हमारे fill color के पीछे आईगी तो अगर हम इन दोनों पर tick नहीं करेंगे तो जो हमने fill color किया है वो छुप जाएगा तब हमने इस पर tick किया और okay किया यह देखिए हमारा जो red color है वो दिखने लगाया और outline जो है वो हमारे fill के पीछे चली गई है ऐसे हम इस पूरे को select करते हैं एक 12 की press करते हैं और इन सब लिख करके okay करते हैं यह देखिए अब हम इसको छोटा या बड़ा करेंगे तो यह professionally छोटा या बड़ा होगा यह देखिए इसकी outline में कोई भी फर्क नहीं आएगा अगर हम इस में से scale with image और behind fill को हटा देते हैं और फिर okay करते हैं अगर हम अब छोटा बड़ा करेंगे तो देखना क्या फर्क परता है यह देखिए हमारा जो fill color है वो गायव हो गया अब सिर्फ outline दिख रही है यह देखिए फिल कलर तो एक दम से गायव हो गया अब हम इसको फिर से करते हैं behind fill scale with image देखिए यह आगया अब हम इसको चाहें जतना चोटा करते हैं यह देख लिए यह चोटा किया हमने देखिए फिल कलर भी देख रहा है और outline विसओ रही है देखिए अब हमने लिया सेव टूल को लेने के बाद इस पर क्लिक करते हैं कि अब और एक इसको ऐसे कहीं उठा करप सकते हैं यह देखिए हैं यह यसा सब्द्सक्राइब हे इसको रख सकते हैं यह देखिए अभी हमने जोन को कैसे लिख दिया अभी बिलकुल सीधा लिखा हुगा था अब हमने इसको डिजाइन में कर दिया उपर नीचे कर दिया इसके हम कलर चेंज कर देंगे आउटलाइन चेंज कर देंगे इस वीडियो में आपने जाना पेरग्राफ के बारे में